हाय गाइस, HARSHIT YADAV की इस VIDEO में आप सबका स्वागत है। तो फिलहाल इस VIDEO में आपको कंपेयर करवाने जा रहा हूँ old i10 Nios versus new i10 Nios। वैसे खास कुछ ऐसे डिफरेंस तो नहीं मिला है, एक आधी चीज़ जो है वो गायब कर दिया है फेसलिफ्ट में। पीछे से आपको कंप्लीटली चेंज लुक मिल जाएगी, कनेक्टिंग टेल लाइट जो अभी पता है आपको फ्यूचर में आने वाली है, ट्रेंड बनेगा इसका। बाकी टेल लाइट पीछे से पूरी चेंज कर दी है। और ऐसी कार रिलेटेड कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और VIDEO अच्छी लगे तो VIDEO को लाइक भी कर देना एक ज़रूर से। ठीक है, अब फिलहाल स्टार्ट करते हैं। दोनों गाड़ी में आपको एक मेजर डिफरेंस मिलेगा, वो है इसका डीआरएल। इसमें देख लो यहाँ पे आता है, बाकी इसमें आपको फॉग लैम्प भी ऑफर हो जाते थे प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स के साथ। इंडिकेटर आपको यहाँ पे मिलता था, ग्रिल ब्लैक कलर में मिलती थी एंड जो Hyundai के लोगो है वो देख लो क्रोम में था। अब न्यू में देखो डीआरएल आपको नीचे की साइड मिल जाता है, reflector headlamps, piano black finish में आपको ग्रिल मिल जाती है एंड ये देख लो लोगो Hyundai का एकदम फ्लैट सा मिल जाता है सैटन फिनिश में। फ्रंट में तो बस इतना कुछ डिफरेंस था। अब मेन चीज़ आती है तो साइड लुक की। साइड लुक में बिल्कुल भी चेंज नहीं है एक चीज़ के अलावा, वो इसके टायर्स अलॉय व्हील मिलते हैं ओल्ड में, जिसका साइज है 165 70 आर फोर्टीन, चौदह इंच के टायर मिलते थे, लेकिन अब आपको मिल रहे हैं 15 इंच के 175 60 आर फिफ्टीन, लेकिन अभी आपको अलॉय व्हील हटा दिए, स्टाइल्स व्हील्स मिलते हैं। बाकी गाड़ी की चौड़ाई अभी भी सेम ही मिलती है, सोलह सौ अस्सी M M, one six eight zero M M and जो इसका व्हील बेस है वो है चौबीस सौ पचास एम एम। उसी के साथ जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है one sixty five M M. बस एक चीज़ बढ़ी है वो है इसकी लेंथ। पुरानी वाली में आपको three eight zero five M M की मिलती है, लेकिन अभी आपको three eight one five M M की मिलेगी। अब फिलहाल बारी आती है तो वह पीछे की। अब आपको मेन डिफरेंस पीछे ही मिलेगा। पहले आप देख लो ऐसे कुछ लुक मिलती थी, ठीक है। जो अब आपको गाड़ी मिलेगी ना उसकी लुक देखो पीछे से कितनी बढ़िया लगती है। कनेक्टिंग टेल लाइट मिल जाती है, लेकिन जो बीच की आपको लाइट मिलती है ना वो जलती नहीं है अभी भी, जलती आपकी अभी भी है, साइड वाली है वो बीच में बस आपको ऐसे शो पीस के लिए दे रखी है। बाकी आप आफ्टर मार्केट जाके जुगाड़ करवा सकते हो, बीच की भी जलवानी है तो वो अलग बात है। अब आप देख लो इसमें स्पोर्ट्स की आपको यहाँ पे बैजिंग मिल जाती है, नियोस की यहाँ पे नीचे बैजिंग। बाकी स्पोर्ट्स में आपको आते वही दो पार्किंग सेंसर है, जैसे पहले भी दो आते थे ना, अभी भी दो आते हैं। बाकी यही आपको टेल लाइट की ज़्यादा डिफरेंस मिलेगा और कुछ तो नहीं है। पहले आपको सब कुछ क्रोम में लिखा मिलता है, लेकिन अभी आपको सब कुछ फ्लैट लिखा मिल जाता है सैटन फिनिश में। बाकी ये देख लो रूफ रेल्स आपको प्लास्टिक मिल जाती है, ऊपर शार्क फिन एंटीना। पहले आपको डिफोगर मिलता था, वाइपर तब भी नहीं मिलता था। ऊपर आपको shark fin antenna, high stop lamp, spoiler भी अच्छे से मिल जाता था। लेकिन इसमें आप कैमरे की पोजीशन देखो, Hyundai के लोगों के नीचे मिलता था, लेकिन अभी वाली में देखो आपको Hyundai के लोगों के ऊपर एंड जो आपकी कनेक्टिंग टेल लाइट मिलती है ना उसके नीचे एकदम डिफरेंट पोजीशन कर दी है। बाकी ऐसा कुछ सच खास डिफरेंस तो नहीं था। अभी भी आपको डिफोगर पीछे मिलते हैं, वाइपर अभी भी नहीं मिलता। अंदर एमआईडी में आपको टीपीएमएस का फीचर भी मिल जाता है। बाकी ओल्ड का स्टीयरिंग एंड इंटीरियर देख लो कुछ ऐसा है, एमआईडी आपको ऐसी मिलती थी, लेकिन अभी वाली का देखो आपको क्रूज कंट्रोल ऐड कर दिया है। एमआईडी भी आपको अलग सी चेंज कर दिया है क्रेटा के बेस मॉडल जैसी। बस इतना कुछ ही डिफरेंस था अभी तो। बाकी आपको VIDEO कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी यहाँ तक देख लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, बाय।